नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Bimlesh study no1 में। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैथ के टॉप पाँच ऐसे क्वेश्चंस को दोस्तों सीखेंगे जो आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए और वीडियो को ध्यान से देखिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट प्रश्न है, गुणनफल दो सौ चौहत्तर गुने तीन सौ अठारह गुने पाँच सौ सतहत्तर गुने तीन सौ तेरह में इकाई संख्या क्या है। ठीक है, प्रश्न कह रहा है दोस्तों कि इन सभी को गुणा करने के बाद इकाई अंक क्या होगा। तो दोस्तों ऐसे प्रश्नों को बनाने के लिए आप मात्र दो सेकंड के अंदर बना सकते हैं। क्या करेंगे दोस्तों, सभी संख्या में इकाई अंक जो है ना उसको गुणा कर देना है। जैसे दोस्तों देखिए दो सौ चौहत्तर में इकाई अंक क्या है, चार है। ठीक है, तीन सौ अठारह में इकाई अंक क्या है, आठ है। उसी प्रकार से पाँच सौ सतहत्तर में इकाई अंक क्या है दोस्तों, सात है। इकाई अंक का मतलब दोस्तों कि इधर से दाईं ओर से जो सबसे पहले वाला अंक रहता है उसी को इकाई अंक कहते हैं। ठीक है, उसी प्रकार से दोस्तों तीन सौ तेरह में क्या है, इकाई अंक तीन है। इस प्रकार से सभी इकाई अंक को लिख लेना है और इसके बाद दोस्तों सभी को गुणा कर देना है। तो देखिए चार को आठ से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार अट्ठे बत्तीस। बत्तीस में भी दोस्तों तीन को नहीं लेना है। ठीक है, इकाई अंक निकालना है तो इकाई अंक को लीजिए, इसमें भी दो को अब रखना है। फिर दो से दोस्तों सात को गुणा करना है तो क्या होगा, दो सत्ते चौदह, चौदह हो गया। चौदह में दोस्तों एक को छोड़ दीजिए, चार को लेना है। ठीक है, अब चार को दोस्तों तीन के साथ गुणा करेंगे तो क्या होगा, चार तिया बारह, बारह हो जाएगा। दोस्तों बारह में इकाई अंक क्या होगा, बारह में इकाई अंक दोस्तों दो हो जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर दोस्तों यही दो हो जाएगा। ठीक है, इतना को गुना करने के बाद दोस्तों इकाई अंक दो आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है दोस्तों, ऑप्शन ए इसका मैच कर रहा है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस प्रश्न को आप सीख पाए होंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्नों को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों इकतीस सत्ताईस का पावर एक सौ तिहत्तर में इकाई अंक क्या होगा। दोस्तों जब इस प्रकार का प्रश्न कभी भी आएगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस संख्या में सबसे पहले देखेंगे कि इकाई अंक क्या है। तो इकतीस सौ सत्ताईस में दोस्तों इकाई अंक क्या है, सात है, तो सात को सबसे पहले लिख लेना है इस प्रकार से, जो इकाई अंक रहेगा उसको लिख लेना है। इसके बाद दोस्तों ये जो पावर है एक सौ तिहत्तर, एक सौ तिहत्तर में दोस्तों क्या करेंगे, जो भी पावर रहेगा उसमें चार से भाग देना है और जो शेष बचेगा दोस्तों उस शेष को इस सात के जो संख्या में से इकाई अंक ली है उसके पावर में लिख देना है। जैसे दोस्तों देखिए एक सौ तिहत्तर में चार से भाग देंगे तो कितना बार में लगेगा, चार चौका सोलह, एक बचा शेष, एक पे तीन तेरह, चार तिया बारह, फिर भी दोस्तों एक शेष बच गया। उस एक को क्या करेंगे दोस्तों, इस सात पे लिख देना है पावर में। अब दोस्तों सात के पावर एक है तो क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो दोस्तों इसका इकाई अंक सात हो जाएगा। ठीक है, जब दोस्तों इस संख्या का एक सौ तिहत्तर पावर है, जब इसको कैलकुलेशन करेंगे तो इसका इकाई अंक सात आएगा। दोस्तों इस टाइप के प्रश्नों को आपको इसी प्रकार से बनाना है। बस आपको क्या करना है, इस पावर में चार से भाग देना है और जो इकाई अंक है दोस्तों उसको लिख लेना है और जो शेष बचेगा उसको पावर में लिख देना है इस प्रकार से। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्नों को भी आप अच्छी तरह से समझ पाए होंगे।
तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्नों को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों, तेरह का पावर 143 प्लस 143 को 14 से भाग दिया जाता है तो शेषफल क्या होगा? दोस्तों ऐसे प्रश्नों को आप मात्र दो सेकंड के अंदर में बना सकते हैं। क्या करना होगा सबसे पहले देखिए दोस्तों, जिस संख्या से भाग देना है उसको आपको याद में रखना है, ठीक है, चौदह से भाग देना है। और दोस्तों देखिए सबसे पहले तेरह का पावर कितना है, 143 है। जब उसको दोस्तों प्रसार करेंगे तो काफी समय लगेगा, तो क्या करेंगे दोस्तों, इस पावर को छोटा कर लेंगे। तो किस प्रकार से छोटा करेंगे, तो देखेंगे दोस्तों कि जब पावर अगर सम रहेगा तो जो संख्या दिया रहेगा उस पर दो या चार पावर लिख लेंगे, अगर सम रहेगा तब पावर में। अब पावर अगर दोस्तों विषम रहेगा तो जो संख्या रहेगा उस पर एक या तीन कोई भी पावर लिख लेंगे तो आपका प्रश्न बन जाएगा। जैसे दोस्तों देखिए पावर क्या है, 143 है, 143 है तो उस तेरह पर क्या करेंगे दोस्तों, ये पावर अगर विषम है तो या तो एक पावर ले लीजिए या तीन पावर ले लीजिए, दोनों में से कोई एक ले लीजिए, ठीक है। या दोस्तों अगर पावर 144 रहता, सम रहता तब क्या करते, इस संख्या ये तेरह पर क्या करते दोस्तों, या तो पावर दो ले लेते या चार ले लेते। दोस्तों हम क्या कहना चाह रहे हैं आप समझ रहे होंगे। चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले तेरह लिख लेना इस प्रकार से, पावर विषम है दोस्तों तो इसका पावर एक ले लीजिए अगर विषम होगा तब, ठीक है। इसके बाद दोस्तों क्या है, प्लस एक सौ तैंतालीस है तो इस प्रकार से लिख लीजिए, ठीक है। अब दोस्तों इसको कैलकुलेशन करेंगे तो क्या होगा, तेरह का पावर एक है तो तेरह होगा, अब प्लस एक सौ तैंतालीस। अब दोस्तों दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन तीन छः चार एक पाँच एक, यानी कि एक सौ छप्पन हो जाएगा। अब दोस्तों इस एक सौ छप्पन में चौदह से भाग दे दीजिए, अब जो शेष बचेगा दोस्तों यही आंसर हो जाएगा। एक सौ छप्पन में दोस्तों जब चौदह से भाग दीजिएगा तो दो शेष बचेगा। इस टाइप के प्रश्नों को आपको इसी प्रकार से बनाना है। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्नों को भी आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्नों को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, कुछ इस प्रकार से आंकड़े दे दिया गया है और आंकड़े का माध्य निकालने के लिए बोला जा रहा है। तो दोस्तों ऐसे प्रश्नों को भी आप मात्र दो सेकंड में बनाएंगे। क्या करेंगे, जो आंकड़ा दिया है दोस्तों, जब माध्य निकालना होगा तो सभी आंकड़े को जोड़ देंगे और जितना आंकड़ा है दोस्तों इनसे भाग दे देंगे। कहने का मतलब दोस्तों सभी आंकड़े को पहले जोड़िए, तो दो में नौ जोड़ेंगे तो ग्यारह होगा, ग्यारह में नौ जोड़ेंगे तो बीस होगा, बीस में तीन जोड़ेंगे तो तेईस, और छः उनतीस, उनतीस में नौ जोड़ेंगे दोस्तों तो क्या होगा अड़तीस, और अड़तीस चार बयालीस। सबसे पहले सभी संख्या को जोड़ लेंगे, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, जितना संख्या है उससे भाग दे दीजिए। तो कितना संख्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात संख्या है, तो उसको सात से भाग दे दीजिए। अब दोस्तों जो भाग देने के बाद निकलेगा वही इसका आंसर हो जाएगा, माध्य हो जाएगा। तो बयालीस में सात से भाग देंगे तो सात छः बयालीस, छः बार में लगेगा। तो दोस्तों इस आंकड़े का जो माध्य होगा ये छः हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ कि आप बहुत अच्छी तरह से समझ रहे होंगे।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, वह मूलधन जिस पर छह परसेंट प्रति वर्ष की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज नब्बे रुपया होगा तो मूलधन क्या है? ठीक है, यही कह रहा है दोस्तों वह मूलधन। तो दोस्तों इसमें देखना होगा, ऐसे प्रश्नों को आप सेकंड में बना सकते हैं। क्या करना होगा, सबसे पहले देखिए दोस्तों दर कितना है, छह प्रतिशत दर है और समय तीन वर्ष है, तो दर और समय को गुना कर देना है। ठीक है, छह को तीन से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, अट्ठारह, यानी कि अट्ठारह प्रतिशत हो जाएगा। छह प्रतिशत है और तीन को गुना करेंगे तो अट्ठारह प्रतिशत हो जाएगा, अट्ठारह प्रतिशत ब्याज होगा, कोई भी मूलधन होगा उसमें। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ब्याज तो दे ही दिया हुआ है, छह प्रतिशत को तीन से गुना करेंगे तो अट्ठारह प्रतिशत होगा और इसका साधारण ब्याज नब्बे रुपया दे ही दिया हुआ है, तो अट्ठारह प्रतिशत बराबर दोस्तों आपको नब्बे लिख लेना है इस प्रकार से। ठीक है, कोई भी मूलधन होगा दोस्तों तो इसमें अठारह प्रतिशत ब्याज होगा, अगर छह प्रतिशत दर रहेगा और तीन वर्ष के लिए रहेगा तब साधारण ब्याज। अब दोस्तों मूलधन निकालना है तो क्या करेंगे, इस अट्ठारह से नब्बे में भाग दे देना है आपको। ठीक है, नब्बे में अट्ठारह से भाग दे देना है और एक सौ से गुना कर देना है। ठीक है, जो निकल के आएगा दोस्तों वही मूलधन हो जाएगा। तो अट्ठारह से काटेंगे नब्बे को तो पाँच बार में कटेगा, क्या बच गया दोस्तों, पाँच गुने एक सौ। अब दोनों को गुना कर दीजिए, क्या हो जाएगा, पाँच सौ हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों मूलधन इसका पाँच सौ रुपया हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, ऑप्शन दूसरा दोस्तों इसका मैच कर रहा है। अगर दोस्तों पाँच सौ रुपया को जब ब्याज पे लगाएंगे छः परसेंट की दर से तीन वर्ष के लिए, तब नब्बे रुपया इसका ब्याज निकल के आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस प्रश्नों को आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, धन्यवाद।